वेलकुम बैक तो माई चैनल, I am Ritu and you are watching Ritu's World और आज मेरे केट अब से आपको बता लग जी गया होगा कि मैं आज क्या करने वाली हूँ मैं आज करने वाली हूँ अपना स्किन केर स्किन केर करने वाली हूँ अपने होम में DIY से जो DIY मैं आपके साथ आज शेयर करने वाली हूँ इन DIY को मैं अपने पिछले 2 साल से अपने फेस पर यूज करी हूँ और मुझे इसका बेकुल भी हाम नहीं है और इसलिए मैंने आज सोचा यह सब तो मैं करने वाली हूँ और चया बैज और योच को आप यूज कर सकते है और चलिये सट्र करते हैं अपनी वीयान मेरी ही पल wherein वीडियो को लाइक करेंका और मेने चैनल को कौन से इंग्रिटिंट यूज करने वाली हूं और सबसे मैंने इसमें रॉव मिल्क लिए और और अपने फेस को अच्छी तरह साफ करूंगी और आपको बताएं यह रोव मिल्क जो है वह हमारी फेस में बहुत अच्छी क्लिंजिंग का काम करता है और सबसे पहले मैं अपने अच्छी का काम करता है और गाइस अब इसको अपने रॉटर से क्लीन और अब स्टार करते है अपना फेस सीकरा बढ़ी तरह से पहले मैंने इस शुगर को कर लिया है और मैंने वन स्पून क्रूछ की यह और जिससे आपकी स्टॉबिंग बहर और इसके बाद मैं यूस कर र अश्पिंधी ऊक्रब , और इसमें में लिए एक रश्च सुगर , और एक यञे लिया कॉफी का , आ年前 नारीयल का तेलाली यूसे करहला है। इसमें बू ही चाहिए और यूप में बहें वहे हूँ। और में जरतामा एक स्युपंग के लिख में लंखी , और यह इसको अच्छे तरह से mix करने के बाद, मेरा scrub हो गया है त्यार, और इसको अच्छे तरह से mix कर लूँगी सबसे पहले मैं अपने scrub को अपने face पे अपनी brush की हद से कर रही हो अप्लाएं और ऐस्यस बहोत ही अच्छा सक्रब आप पूलीज मेरे कहने से बाद जरूर यूज़ करें आपको बजार से सहथ लाने की क्या जरूरत ही नहीं परेगी इसके मैने जो आपको पते कि मैं इसमें कॉफी का यूज्स किया कॉफी आपके लीग बहुत भी इच्छ है आपकी जो कि आपके फेस में बहुत ही अच्छा ड्राइड स्किन को करने का काम करेंगे घटाने का काम करेंगे अब फिर मैं इसको अपनी हाथों से अच्छे तरह से अब इसको सक्रब करूगी यह बहुत ही अच्छा सक्रब है और शायद इसको एक बार अगर आप यूज करेंगे तो आपको दुबारा कोई बजार से सक्रब में आने की जरूरत नहीं परेगी और इस लागडान में तो आपको पता है कि शॉपिंग का या सलून जाने का अभी हम सोच भी नहीं सकते तो यह आपके लिए यह स्क्रब इस ताइब बहुत ही हालफुल होने वाला है अगर यह स्क्रब थोड़ा सा ड्राय हो जाता है आपके फेस पे तो आप थोड़ी सी पानी लेके और इसको अपने फेस को अच्छी तुना से स्क्रब भी करिए आपको आपको 5-10 मिनिट्स करना है करने के बाल अपको अपने नॉर्मल वाटर से ऐस तुना अब रसे तरह से अफेस को खोश्ट कर लूँगी अपने रड़ी इंपल फेस अपनी मेरा फेस कितना clear हो गया और dead skin तो बिल्कुल भी मेरे फेसे जैसे गाया भी हो गई है और अब तरन है मेरे स्क्रब की फेस पैक की बॉल में ले लिया है honey और ये ने अनिसराफि और पास किसी ब्रेंड का honey यूज हैं अब कर सकते हो और अब मैं समें कौफी और अब एक पकेच कॉफी डालूंगी और यह लेकिन बहुत ही मिल्क में डाल लिया है जिससे कि यह थोड़ा सा फेस पैक टाइप क्रीम ही आजाएगा और आप इसको अच्छे तरह से मिक्स कर ले और अपने फेस पे टैन मिनट के लिए अपलाई करें और यह बहुत ही अच्छा फेस पैक है और चलिए अपने फेस पे यूज़ करते हैं इसको अपने फेस पैक को अपने फेस पे अपलाई कर लूँगी और आप इसको अपने आअइस के पास पिप्लाई कर सकते हैं इसमें कोई भी हामफुल इंगेडियट्स नहींब है बहुत ही नैच्छरल सा फेस पैक है और गाइज मेरे कहने से आप इसको एक बार जरूर अप्लाइक करके दिखें यह मेरे जो डिया आए आपके लिए आप बाहर वाले स्कुर्फ फेस पैक से बहुत अच्छा रहेगा इससे आपके स्किन बहुत ही ज्यादा वाइडनिंग एफेक्ट में और ग्लॉइंग से हो जाएगी से जब भी मुझे अपने फेस पे थोड़ी सी पिग्मेट लगती है यह एकुछ भी मुझे अपर क्ली प्रेशना से नहीं फीर अपने फेस पर 10-5 मिनट के लिए सुखने के लिए छोड़ दे और इसके उसके बार इसको सिंपल वाटर से इसको क्लीन करें अब देख सकते कि मेरा फेस कितना ग्लोइंग लग रहा है और मेरे फेस से जैसे डेट स्किन बिल्कुल ही गायब हो गई है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे कहने से प्लीज मेरा एक बार मेरा यह जरूर अपने फेस पर अप्लाई कीजिए और बाई गार्स मिलते हैं नेक्स वीडियो में कोई नए डियाएवै के साथ